नमस्कार, मैं हूं Kamal Shrimali. आप सभी का स्वागत अभिनंदन मेरे इस कार्यक्रम khelgrahonka में। आज हम बात करने वाले हैं सूर्य के कर्क राशि से Singh राशि में प्रवेश की, अर्थात Singh राशि के गोचर से आपकी प्रत्येक राशि को, जो भी आपकी राशि उसे क्या मिलने वाला, शुभ या अशुभ। आइए बात करते हैं सूर्य के बारे में। ज्योतिष शास्त्र में सूर्य को उच्च सरकारी सेवा, मान सम्मान का कारक कहा जाता है। kundali में सूर्य की स्थिति शुभ होने से जातक को राजनीतिक जीवन में सफलता मिलती है। ज्योतिष में सूर्य को आत्मा का कारक ग्रह भी माना जाता है, इसलिए यदि आपकी kundali में सूर्य शुभ है तो आप आत्मज्ञान प्राप्ति की तरफ भी उन्मुख हो सकते हैं। वहीं सूर्य के अशुभ प्रभाव से मान सम्मान और आत्मविश्वास में कमी, पिता से मतभेद और आंख से जुड़ी कोई न कोई समस्या उत्पन्न हो सकती है। सूर्य को प्रबल बनाने के लिए सूर्य से संबंधित उपाय किए जाने चाहिए। इसके लिए यदि आप रविवार के दिन सूर्य से संबंधित वस्तुओं का दान, सूर्य की होरा और सूर्य के नक्षत्र अर्थात कृतिका नक्षत्र, उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र, उत्तराषाढ़ा नक्षत्र में करें तो आपको ज़्यादा फायदा मिलेगा। अब आप नोट करिए सूर्य का गोचर समय। तो सूर्यदेव 17 अगस्त 2019 अर्थात शनिवार की दोपहर को 1 बजे से कर्क राशि से Singh राशि में प्रवेश करेंगे और 17 सितंबर मंगलवार की दोपहर 1 बजे तक इस राशि में रहेंगे। सूर्य के इस गोचर का प्रभाव सभी 12 राशियों पर होगा, लेकिन Singh राशि पर इस सूर्य के गोचर का प्रभाव ज्यादा देखने को मिलेगा क्योंकि यह राशि सूर्य की अपनी राशि है। तो आइए अब इस राशिफल के माध्यम से डालते हैं उन प्रभावों पर एक नजर कि प्रत्येक राशि को क्या मिलने वाला है। सूर्य के गोचर का परिणाम क्या होता है? जैसा कि मैंने पहले भी आपको बताया हुआ है कि सूर्य जब भी आपकी राशि से थर्ड, सिक्स, टेंथ और इलेवेंथ हाउस से गुजरेगा, इलेवेंथ हाउस में गोचर करेगा, उस समय यदि उससे सातवीं राशि में शनि अगर है तो उसको कोई भी वेद नहीं लगेगा, लेकिन यदि कोई दूसरा ग्रह है तो उस स्थिति में वेद लगेगा। थर्ड, सिक्स, टेंथ और इलेवेंथ जो गोचर है उसको ठीक सामने देख लीजिए, नाइन्थ, ट्वेल्थ, फोर्थ और फिफ्थ जब हाउस में, अर्थात मैंने आपको सीक्वेंस बताई है, उसमें यदि कोई भी ग्रह नहीं होगा तो आपको सूर्य का गोचर फल शुभ मिलेगा, अन्यथा उसके फल में कमी आ जाएगी। सूर्य एक भाव में लगभग एक माह तक रहता है। सूर्य का गोचर बहुत महत्वपूर्ण है। यह शरीर की ऊर्जा प्रणाली को एम करता है और भावनाओं, स्वास्थ्य और शक्ति को प्रभावित करता है। दोनों ही लिंगों में अर्थात मेल हो या फीमेल हो, यह जातक की अधिकार शक्ति को निर्धारित करता है। लग्न kundali और गोचर में सूर्य पर बुरा प्रभाव, अर्थात जो भी आपकी राशि kundali है, जो हम बात कर रहे हैं वो मून साइन से रिलेटेड बात करते हैं, राशि kundali से बात कर रहे हैं। तो जब भी राशि kundali में सूर्य पर बुरा प्रभाव होगा तो खराब सेहत, उच्च अधिकारियों के साथ में समस्याओं की ओर इशारा करता है सूर्य।
वर्ष के जिस भी माह में सूर्य जन्म राशि से विपरीत अर्थात सातवीं स्थिति में आता है, सातवीं राशि में आता है, शुभ फलदायक नहीं रहता। राशि अनुसार यह सर्दी, जुकाम, दुर्बलता और जीवन शक्ति में कमी का कारण बनता है। आइए अब बात करते हैं मेष राशि की। तो सूर्य का आपकी राशि से फिफ्थ हाउस में गोचर, संतान संबंधी परेशानी, आपके पिता को कष्ट, आपके पुत्र के साथ में अलगाव, दुश्मनी, बिना फालतू का वैचारिक मतभेद, आप में खुद में आलस्य और अनिश्चितता की अर्थात अनस्टेबिलिटी की अनस्टेबिलिटी की स्थिति, व्यावसायिक कार्यों में कोई न कोई प्रॉब्लम अर्थात कठिनाई, मानसिक चिंता, मानसिक अशांति, विरोधियों की शत्रुतापूर्ण गतिविधियों के कारण अर्थात जो भी आपके एनिमीज हैं वो जो भी एक्टिविटी करेंगे उसके कारण आप बहुत ज़्यादा परेशान, उद्विग्न अर्थात बेचैन हो सकते हैं। अधिकारियों के साथ में संबंधों में तनाव हो सकता है, संबंधियों से अलगाव हो सकता है और सेक्सुअल लाइफ में व्यवधान आ सकता है। पेट के रोग, एसिडिटी की समस्या, ठीक, ब्लड से रिलेटेड प्रॉब्लम्स, हार्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम्स, मेंटल हैरेसमेंट और बहुत से जातकों को अर्थात कुछ कुछ जातकों को ये बोल सकते हैं हिस्टीरिया जैसे रोग से भी परेशान होना पड़ता है। इसके अलावा आलस्य, अस्थिर मनोवृत्ति अर्थात अनस्टेबिलिटी, वेवरिंग थॉट, इसके साथ में कई प्रकार की बीमारियां, लेकिन जो जो मैथमेटिक्स के स्टूडेंट हैं उनको success मिलती है। इच्छा पूर्ति में निराशा और अपमान का कारण बनता है यह सूर्य का गोचर। यह सूर्य के लिए बहुत ही बुरी स्थिति मानी जाती है और इसके परिणाम भी उतने ही खराब रहते हैं, इसलिए सूर्य के उपाय करने की मैं आपको सलाह दूंगा। सो सूर्य के उपाय क्या है, इसके लिए इस एपिसोड के अंत तक पहुंचना पड़ेगा। वह उपाय मैं आपको बतलाने वाला हूं, वो उपाय जरूर करें, इससे आपको राहत मिलेगी। अब हम बात करेंगे वृष राशि की। तो वृष राशि के जातकों को आपकी राशि से फोर्थ हाउस में गोचर अर्थात फोर्थ हाउस में सूर्य के गोचर होने से घरेलू समस्याएं, स्पेशली पिता के साथ में अनबन, तो यात्रा योजनाओं में व्यवधान अर्थात जो भी ट्रैवलिंग के प्लान बनने वाले हैं उसमें ऑब्स्टिकल्स आ जाएगी, पैतृक संपत्ति को लेकर के कोई विवाद वो खड़ा हो सकता है, अचल संपत्ति की हानि हो सकती है, मानसिक विषाद, ठीक, बुखार अर्थात फीवर, शारीरिक पीड़ा और अन्य रोग वैवाहिक जीवन का आनंद उठाने में भी कठिनाई आ सकती है। पत्नी या माँ इनको कोई न कोई चोट लग सकती है, दुर्घटना से उनको कष्ट हो सकता है। रिश्तेदारों के साथ में विवाद की स्थिति आ जाएगी। जो जॉब में है उनको स्थान परिवर्तन अर्थात ट्रांसफर की समस्या आ सकती है और सब मिला करके यह जो स्थिति है अनिर्णय की स्थिति और बेचैनी की स्थिति होगी। इसलिए आपको अपने टाइम पीरियड को बहुत ही अच्छे ढंग से मैनेज करना है, सूर्य के उपाय करने की और प्रवृत्त होना है और अपना खुद का ध्यान रखना है। अब हम विश्लेषण कर रहे हैं मिथुन राशि का। सूर्य आपकी राशि से थर्ड हाउस में गोचर वसात आया है, इससे आपकी आय में वृद्धि, आपका प्रमोशन, चारों तरफ से खुशहाली, दुश्मनों का विनाश अर्थात दुश्मन अपने आप ही निपट जाएंगे या शांत हो जाएंगे, रोगों से छुटकारा, अच्छा स्वास्थ्य, बहुत अच्छी नई योजनाएं, नए प्रोजेक्ट्स और उनमें success होना, उच्च अधिकारियों की संगति और उनके द्वारा आपकी प्रशंसा किया जाना, राज्य अधिकारियों द्वारा आपका सम्मान, आपके कार्य में उन्नति, सुखद पारिवारिक जीवन, निरंतर खुशी का माहौल आपके घर में रहेगा। इसके साथ ही साथ धन संपदा भी इकट्ठी होने का टाइम पीरियड है ये। यदि आपके ऊपर कोई कर्ज है तो ये कर्ज से मुक्ति का समय भी है, आप ट्राई कीजिए, अरेंजमेंट हो जाएगा और आप इस कर्ज से मुक्त हो सकते हैं। दान कार्यों में आपकी प्रवृत्ति बढ़ेगी, अर्थात आपकी इच्छा जागृत होगी दान करने की। यदि कोई व्यक्ति अविवाहित है तो आपका विवाह निश्चित हो सकता है, अर्थात जो कुछ भी विवाह की डेट है, सगाई संबंध वो फाइनल होने से विवाह की विवाह की निश्चितता बढ़ जाएगी। और स्त्रियों में गर्भदान का यही समय है। यदि आप संतान प्लान करना चाहते हैं, चाइल्ड चाइल्ड प्लानिंग करना चाहते हैं, तो ये टाइम पीरियड ठीक है कंसीमेंट के लिए। तो जो भी मिथुन राशि की महिलाएं, ये आप नोट कर सकते हैं विशेष करके कि यदि आपने प्लान करना है तो ये समय सही है कंसीमेंट के लिए। साहस, शिक्षा के क्षेत्र में सफलता, छोटे भाइयों को कष्ट, पर जो व्यक्ति है उसको सफलता मिलेगी, उसको गेन होगा, चाहे वो बिजनेस हो चाहे वो जॉब हो, हर तरफ से आपको गेन होना है, हर तरफ से आपको प्रोग्रेस मिलनी है। और साथ ही साथ विश्वास पात्र जो मित्र हैं, फ्रेंड्स हैं, वो भी आपको मिलेंगे और आपका सर्कल एनहांस होगा, आपका सर्कल इंप्रूवमेंट पे जाएगा, अर्थात आपका खुद की गुडविल बढ़ेगी, आपकी जो रेपुटेशन है उसमें इंप्रूवमेंट आएगा। अब बात करते हैं कर्क राशि की। आपकी राशि से सेकंड हाउस में सूर्य का गोचर 17 अगस्त से 17 सितंबर तक रहेगा। यह गोचर आंखों की प्रॉब्लम आपको इरिटेट कर देगा, अर्थात चिड़चिड़ापन बढ़ जाएगा, धन और संपत्ति का नाश हो सकता है, एक्साइटमेंट हो सकती है, भ्रष्ट लोगों की संगति हो सकती है, अर्थात जो भी आपका सर्कल है वो सर्कल ऐसे लोगों का हो सकता है जो खुद बहुत करप्ट है, जो खुद बहुत गलत लोग हैं, नेगेटिव लोग हैं, और इससे आप पर कोई न कोई आरोप लग सकता है। आपके रिश्तेदार या मित्र हैं उनसे आपका झगड़ा हो सकता है। तो आप खुद देखिए, जो ही आपकी संगति गलत लोगों से होगी, जो सही लोग होंगे वो आपके खिलाफ खड़े हो जाएंगे, चाहे वो आपके रिश्तेदार हो चाहे वो आपके फ्रेंड्स हो। तो आपने अपने आप को सावधान रखना है, अपने आप को सिक्योर स्टेज में लाना है और जो गलत लोग हैं उनसे आपने पीछा छुड़ाना है। बुरे और चालाक लोगों द्वारा धन हानि हो सकती है, अर्थात वो आपको फ्रॉड में उलझा सकते हैं, आपका पैसा हड़प कर सकते हैं। मानसिक परेशानी, साथ ही साथ चोरी डकैती का भय भी इस समय रहेगा। आर्थिक धक्का, अर्थात कोई न कोई बहुत बड़ा लॉस या बहुत बड़ा प्रॉब्लम, पैसा फंस जाने की स्थिति, वो आने से भी आप चिंतित हो सकते हैं। बेचैनी, असफलता, नेगेटिव थॉट, साथ साथ में कुसंगति, क्रोध और दुश्मनी के साथ ही साथ आप लालच वाले जो तरीके उसमें फंस सकते हैं। आप धन कमाने के लिए बहुत गलत रास्ता अख्तियार कर सकते हैं, गलत रास्ते की ओर जा सकते हैं। इस ओर जाने से सिर्फ और सिर्फ आपको धोखा मिलेगा, नुकसान हो सकता है और हो सकता है कोई न कोई लीगल प्रॉब्लम में फंस जाए। इसलिए मेरी सलाह है कि इस तरीके से पैसा कमाने से पैसा टिकेगा भी नहीं और हो सकता है प्रॉब्लम में आ जाए। जो भी बिजनेसमैन है उनको इस समय लॉस हो सकता है, इसलिए बहुत बड़ी डीलिंग से बचना चाहिए। जहाँ तक हो उस चीज़ को टैकल करना सीखिए। आइए अब बात करते हैं singh राशि की।
सूर्य आपकी खुद की राशि में ही प्रवेश हुआ है, 17 अगस्त से 17 सितंबर तक सूर्य Singh राशि में ही रहेगा। इससे स्वास्थ्य में हानि, सिर दर्द, आंखों की problems, blood pressure, heart problems, ठीक, स्नायु और चेहरे के रोग, थकावट, मानसिक परेशानी, शारीरिक प्रॉब्लम्स, वैवाहिक जीवन में कलह, मित्रों और रिश्तेदारों और अधिकारियों के साथ में झगड़ा या गलतफहमी होने से बेचैनी का सामना करना पड़ेगा। आप खुद बहुत परेशान हो जाएंगे। व्यक्ति अपना मान सम्मान खो बैठता है। व्यक्ति का मतलब जो आपकी Singh राशि है उनके लोगों की बात कर रहा हूं मैं। वैवाहिक जीवन तनावपूर्ण रहता है। कुछ समय के लिए पत्नी से अलगाव भी हो सकता है। ये बहुत बुरी बात है और, और इसको बात को आपने नोट करना चाहिए कि ऐसी सिचुएशन ना आ पाए। छोटी सी प्रॉब्लम बहुत बड़ा लड़ाई झगड़े का कारण, बहुत बड़ा विरोध का कारण बन जाता है, वो नहीं होना चाहिए। जो भी आपकी प्लानिंग्स है, जो भी जो भी आपके प्रोजेक्ट हैं, उनमें भी योजनाओं में कमी आ सकती है, वो लेट लतीफ़ी हो सकती है, लिंगर ऑन हो सकते हैं, उससे भी आपको बचना चाहिए। कोई भी उद्देश्य नहीं, बिना उद्देश्य के यात्राएं हो सकती है। इसके साथ साथ में एक होता है प्रमोशन और एक होता है डिमोशन, तो डिमोशन आपको देखना पड़ सकता है। बिना फालतू का अपमान अपयश के साथ साथ में पैतृक संपत्ति के लिए भी कानूनी झगड़े होने की संभावना है। अर्थात जो भी पैतृक संपत्ति की स्थिति अगर आसपास चल रही है, आपको मिलने वाली है या आप उसके लालयित हैं, तो उसमें लड़ाई झगड़ा होने की संभावना है। इसलिए ये समय 17 सितंबर तक इस समय को टाल देना आपके लिए ज़्यादा बेटर है। तो टाइम मैनेजमेंट आप आपको सीखना पड़ेगा और मैं आपको सब सलाह ही दे सकता हूँ। मानना नहीं मानना ये हंड्रेड परसेंट आप पर है। ज्योतिष को अंधविश्वास नहीं, ज्योतिष को प्लानिंग के तौर पर रहेंगे तो आपको हमेशा फायदा ही देखने को मिलेगा, नुकसान देखने को नहीं मिलेगा। आइए अब बात करते हैं कन्या राशि की। जब सूर्य आपकी राशि से ट्वेल्थ हाउस से गुजरेगा, अर्थात ट्वेल्थ हाउस से गुजरेगा, ट्वेल्थ हाउस से पास ऑन होगा, तब व्यक्ति के सारे प्रयास निष्फल हो जाते हैं। अर्थात जो भी एफर्ट करता है उसमें success नहीं मिलती है, काम या तो देरी से हो जाते हैं या लेट लतीफ़ी उससे घिरे रहती है। स्थान परिवर्तन की स्थिति, अर्थात जो भी काम करता है उसकी भी हानि होती है और साथ साथ में ट्रांसफ़र भी हो सकती है। एक जगह मतलब शास्त्रों में एक जगह लिखा हुआ है, ऐसा ही सिचुएशन, ऐसे ही गोचर में व्यक्ति को जान का खतरा भी बना रहता है। जान के खतरे का मतलब आपने हंड्रेड परसेंट अपने ऊपर नहीं लेना है, लेकिन जो लिखा हुआ है उसको अपने जेहन में बसा करके रखना है ताकि आप रिस्क फैक्टर से बचने की ट्राई करेंगे। जानबूझ करके आ बैल मुझे मार वाली कहावत में क्यों अपने को फंसना है, क्यों ऐसी जगह जाना है जहाँ पे अपनी जान माल का खतरा हो। तो मैंने आपको ये पॉइंट सावधानी के तौर पर बताया और आपने इसको सावधानी के तौर पर ही लेना है। ऐसे ही समय में अपमान, जो भी आपके लेग्स हैं, पाँव हैं, उनमें घाव, स्किन प्रॉब्लम्स, बहुत ज़्यादा फिजूल खर्ची, पेट के रोग, बुखार, ठीक, छाती में इन्फेक्शन, आंखों की प्रॉब्लम, आपराधिक मामलों में उलझाव, अर्थात आपने कुछ भी किया है नहीं किया है लेकिन लोग आपको इसमें फंसा सकते हैं, साजिश आपके खिलाफ कर सकते हैं। ठीक, थका देने वाली यात्राएं होंगी, मित्रों और सरकार के साथ में विवाद हो सकता है, नीच मतलब नेगेटिव और असामाजिक कार्यों की प्रवृत्ति का योग आपको बना रहेगा। अर्थात आपने बिना फालतू की चीज़ों में, बिना फालतू के लोगों के साथ में मिल करके कोई ना कोई कार्यक्रम बनाएंगे जिससे कि आपको फ़ायदा हो जाए, तो फ़ायदा होने की जगह नुकसान हो आपको हो सकता है। इसलिए आपने इस प्रवृत्ति से दूर रहना है, अपने आप को उससे हटा लेना है। आइए अब बात करते हैं अगली राशि अर्थात तुला राशि की। आपकी राशि से इलेवेंथ हाउस में सूर्य का प्रवेश हुआ है और इस राशि से इलेवेंथ हाउस सबसे ज़्यादा अच्छा माना जाता है। इलेवेंथ हाउस का मतलब ये गेन, एप्रिसिएशन अर्थात फ़ायदा। जो भी एफर्ट करेंगे, एफर्ट के बाद में नेक्स्ट कदम यही हो सकता है गेन। तो ये जो टाइम पीरियड है संघर्ष के बाद में आपको गेन मिलने वाला है, आपको प्रसिद्धि मिलेगी, आपको खुशी मिलेगी, आपको बहुत अच्छा खाना पीना मिलेगा, आय के स्रोत बढ़ जाएंगे, अर्थात जो भी रिसोर्सेज हैं इनकम के वो आपके बढ़ जाएंगे, इन्हांस हो जाएंगे। स्वास्थ्य बहुत अच्छा रहेगा, चिंताओं और परेशानी से आपको छुटकारा मिल जाएगा। घर में कोई उनको शुभ कार्य या मांगलिक कार्य हो सकते हैं, ठीक है, जो भी बहुत बड़े लोग हैं उनका संरक्षण आपको मिल सकता है। फ्रेंड्स से आपको बहुत ज़्यादा लाभ मिलेगा, बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिलेगा और आपका फ्रेंड सर्कल भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, जो आपको बहुत ज़्यादा रेपुटेड बना देगा। सम्माननीय स्थिति आपकी हो जाएगी, इज्जत आपकी बढ़ जाएगी, धन, सफलता और दूसरों पर प्रभाव आपका बढ़ जाएगा। जो भी आपके एनिमीज हैं, जो भी आपके शत्रु हैं, उन पर आपकी विजय हो सकती है, उन पर विजय आप पा सकते हैं। आपकी गतिविधियां परोपकारी हो जाएगी, सुख शांति, नौकरी में शांति और ख्याति, रोग से मुक्ति, बहुत अच्छे सुखद समारोह में भाग और शुभ कार्यों का योगदान आपका रहेगा। इससे आपको हर तरफ से जो भी आपका एफर्ट है उसमें गेन होने के योग है। इस टाइम पीरियड का आपको फ़ायदा लेना है तो एफर्ट ज़्यादा कीजिए, अर्थात आठ घंटे काम करते हैं, मेरे कहने से दस घंटे काम कीजिए, क्योंकि फ़ायदा आपको उतना ही ज़्यादा मिलेगा। अब बात करते हैं वृश्चिक राशि की। गोचर का सूर्य आपकी राशि से टेंथ हाउस पर आएगा और इस टेंथ हाउस के सूर्य से, टेंथ हाउस के गोचर सूर्य से व्यापार में success मिलेगी, स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। स्त्रियों से अर्थात जो भी आपका अपोजिट सेक्स है, चाहे फीमेल है तो मेल से, मेल है तो फीमेल से, ठीक, अच्छे संबंध बनेंगे। संबंध बनने का यहाँ पर अर्थ है मेल जोल से है, आपका सर्कल बढ़ने से है, उच्च स्तरीय लोगों से आपके संबंध बनेंगे, सरकारी अधिकारियों से जान पहचान आपकी बढ़ेगी। उच्च शिक्षा जी, यदि आप हायर एजुकेशन लेना चाहते हैं तो ये टाइम पीरियड बहुत अच्छा है, इसमें इन्वॉल्वमेंट होना चाहिए, इसमें आगे बढ़ना चाहिए, इसमें एफर्ट करना चाहिए।
ऐसे ही समय में बहुत ज़्यादा अच्छे रत्न, बहुत ज़्यादा बहुमूल्य रत्न जिसको हीरे जवाहरात बोलते हैं, उसका फ़ायदा आपको मिलेगा। ठीक है, आप पद उन्नति आपकी होगी, अतः प्रमोशन के चांसेस है। इज्जत और मान आपका बढ़ेगा, जो भी रेपुटेशन है वो आपकी बढ़ेगी, हैसियत आपकी बढ़ेगी। अगर कुछ इच्छाएं आपके मन में हैं तो इच्छा पूर्ति हो सकती है। और यदि आपने प्रीवियस में कोई आपका डिमोशन हुआ है तो वापस आपका प्रमोशन हो सकता है, वापस जो पद आपका था वापस वही चीज़ आपकी मिल सकती है, चाहे वो डेपुटेशन हो, चाहे वो आपकी पद वृद्धि हो, चाहे आप उस चीज़ के लायक हो और आपको नहीं मिल पाया हो, तब भी वो सिचुएशन वापस आ रही है कि खोए हुए पद की आपको पुनः प्राप्ति होगी, धन लाभ होगा, उच्च सामाजिक स्तर आपको प्राप्त होगा और जो भी आपके एम्स हैं, जो भी आपके उद्देश्य हैं, उनकी पूर्ति होगी। ठीक, कुछ लोगों की परोपकारी प्रवृत्ति है, उनसे बहुत उनको फ़ायदा होगा, इसलिए उनका नाम बढ़ेगा। जो भी अच्छा काम करते हैं तो वापस आपको अवार्ड रिवार्ड जरूर वापस समाज देता है, इसलिए ये बहुत अच्छी बात है। आध्यात्मिकता पर अधिक विश्वास आपका होने लगेगा, अर्थात ज्योतिष पर, स्पिरिचुअल साइंस पर, धर्म कर्म पर आपका विश्वास बढ़ेगा। जो भी व्यवसाय के संबंधित एफर्ट हैं उनमें success मिलेगी, प्लानिंग आपकी success होगी। सजग बुद्धिमत्ता और मित्रों और संबंधियों से आपको सहायता मिलेगी। तो जो भी फ्रेंड सर्कल है, जो भी आपने बनाया सर्कल है, उससे आपको बहुत ज़्यादा अच्छा सपोर्ट मिलेगा, या ये बोल सकते हैं कि वो आपके काम आएंगे, आपको हाथ पकड़ करके आगे बढ़ा लेंगे। तो यह गोचर आपके लिए बहुत अच्छा है और आपको बधाई। और आपने इस गोचर का बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठाना है, फ़ायदा उठाना है, इसीलिए ये प्रोग्राम हम दे रहे हैं, क्योंकि ज्योतिष का फ़ायदा तभी है जब आप एडवांस में अवेयर हो जाएं और उस पूरे टाइम पीरियड का फ़ायदा उठाएं। क्योंकि नौ ग्रह सभी के सभी ग्रह आपके लिए फ़ायदेमंद स्थिति में नहीं खड़े होंगे, कोई पॉजिटिव और कोई नेगेटिव भी हो सकता है। नौ ग्रह हैं, ठीक है, जो मुख्य ग्रह हैं वो नौ हैं। अब यूँ आज की तारीख में लोग बारह ग्रहों को भी गणना करते हैं, बारह ग्रहों लोगों को भी ठीक काम में लेते हैं, लेकिन मैं आपको सिर्फ नौ ग्रहों की बातें ही बोल रहा हूँ। आइए अब बात करते हैं धनु राशि की। तो धनु राशि के व्यक्तियों को आपकी राशि से नाइन्थ हाउस में से सूर्य गुजर रहा है, नाइन्थ हाउस में सूर्य गोचर वसात आया है, इससे आपको पिता की नाराज़गी झेलनी पड़ेगी। ठीक है, आपको पिता की जो प्रॉब्लम्स है या बीमारी है उनसे भी आपको बहुत अच्छे ढंग से निपटना पड़ेगा, अर्थात उनकी बीमारी को फाइट करने में आपको मदद करनी पड़ेगी। अपमान अपयश आपको मिल सकता है, धन प्राप्ति में आपको रुकावटें आ सकती है, झूठे इल्ज़ाम आपको लग सकते हैं, मान सम्मान की हानि हो सकती है, कहीं कहीं पर आपकी बदनामी हो सकती है, कोई इनको जुर्म आपके हाथों से हो सकता है या व्यर्थ के आपको लांछन लग सकते हैं, आय में कमी और प्रयासों में असफलता मिल सकती है। और इससे आपने घबराना नहीं है, क्योंकि आने वाला समय है वो वापस आपके लिए बहुत अच्छा होने वाला है। और खराब समय व्यक्ति को अहंकारी, जिद्दी, हटी, अड़ियल बना देता है, वो आपको नहीं बनना है। अपना आत्मविश्वास आपको जगाए रखना है, क्योंकि यह समय आपका आत्मविश्वास में कमी कर सकता है, आपका आत्मविश्वास खो सकता है।
दुर्भाग्य, निराशा, सामाजिक स्तर में गिरावट, अपमान और बड़े बुजुर्गों से शत्रुता, धार्मिक कार्यों में विघ्न, आंख और नाक से संबंधित अर्थात ईएनटी से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम आपको आ सकती है, आकस्मिक दुर्घटनाएं का अनुभव आपको हो सकता है। इसलिए आपने अपने आप को सेफ साइड में रखना है, स्ट्रांग बनाना है, अपना कॉन्फिडेंस नहीं खोना है और ज्योतिष से संबंधित जो भी उपाय कर सकते हैं वो उपाय जरूर करने चाहिए। और कुछ नहीं तो सूर्य को अर्घ्य तो रोज दे ही सकते हैं, उसमें तो कोई बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता, बहुत ज़्यादा खर्च भी नहीं है। आइए अब बात करते हैं मकर राशि की। आपकी राशि से एट्थ हाउस में सूर्य का गोचर स्टार्ट होगा 17 अगस्त को और उससे पत्नी, पुत्र या किसी संबंधी को नुकसान हो सकता है, चोट लग सकती है, दुर्घटना हो सकती है। इससे आपको बहुत ज़्यादा अवेयर रहना है, बहुत ज़्यादा सावधान रहना है। जो दुश्मन है उनके साथ आपका लड़ाई झगड़ा हो सकता है, शारीरिक पीड़ा आपको हो सकती है, चोट लग सकती है, पाइल्स की प्रॉब्लम और साथ साथ में खूनी पाइल्स जिसको मतलब ब्लड से रिलेटेड पाइल्स बोलते हैं वो आपको परेशान कर सकती है। आंखों के रोग आपको परेशान कर सकते हैं, हाई ब्लड प्रेशर से परेशान हो सकते हैं और साथ ही साथ जो आपके नियर डियर पड़ोसी हैं उनसे आपके संबंधों में खराबी आ सकती है, उनसे आपका लड़ाई झगड़ा हो सकता है। आपकी संतान को परेशानी आ सकती है, आपकी पिता को बहुत ज़्यादा हेल्थ प्रॉब्लम हो सकती है, उनको परेशानी ज़्यादा बढ़ सकती है। आपकी यात्राएं कष्टदायक हो सकती है, बहुत ज़्यादा पैसा फिजूल खर्च हो सकता है। जो भी आपके सरकारी उच्च अधिकारी हैं, जो भी आपके टैक्स वाले अधिकारी हैं, उनसे आपकी नाराज़गी हो सकती है। आपके मित्रों से आपका लड़ाई झगड़ा हो सकता है और पत्नी के कारण कोई दुख आपको मिल सकता है, कोई उनको अपमान आपको देखने को मिल सकता है। क्रोध में आपकी वृद्धि आ जाएगी। फाइनेंशियली आप प्रॉब्लम में आ सकते हैं, फाइनेंशियल क्रंच में आप फंस सकते हैं और जो भी पैसा प्राप्त करने में, चाहे वो पैसा आप मांग रहे हो, आपका खुद का बकाया हो, वो लेने में भी आपके व्यवधान आएंगे। ऐसा ही समय यह जो गोचर का सूर्य है, इसलिए आपने इस टाइम पीरियड को बहुत ज़्यादा सेफ, बहुत ज़्यादा प्रोटेक्टिव मोड पे अर्थात अपने आप को संभालते हुए आगे आपने ले जाना है। ग्रह तो अपनी गति से चलेंगे, आप रुक सकते हो, ग्रह नहीं रुकेंगे, इसलिए आपने रुक करके उस चीज़ को, परिणाम को देखना है। अब अगली राशि है कुंभ राशि। आपकी राशि से सेवंथ हाउस में गोचर का प्रवेश हुआ है और इस गोचर से आपके पड़ोसियों से नाराजगी आपकी पनपेगी, ठीक, पत्नी से गलतफहमी हो सकती है, पत्नी और बच्चों को कोई बीमारी हो सकती है। साथ ही साथ एक बहुत गलत चीज़ है, इस गोचर में एक्सटर्नल अफेयर में आदमी पड़ सकता है, जो कि आपको मैंने पहले ही बता दिया है और आपको उस रास्ते पर एक भी कदम नहीं बढ़ाना है, ये आपने ध्यान रखना है। अपचन से अर्थात जो भी डाइजेशन सिस्टम है वो वीक होने से स्वास्थ्य में प्रॉब्लम आ जाएगी। आंतों का और या पाइल्स का रोग, अतिसार, बवासीर, सिर दर्द, भय, थकावट और नर्वस सिस्टम है उसमें तनाव, मानसिक अवसाद, डिप्रेशन, उत्साह में कमी अर्थात जो कॉन्फिडेंस है, जो भी एनर्जी लेवल है उसमें कमी आ जाएगी। और साथ ही साथ विषाक्त भोजन का खतरा भी है, अर्थात खाना पीना भी अगर बाहर ज़्यादा खाते हैं, ट्रैवलिंग बहुत ज़्यादा करते हैं तो आपने बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है, बहुत ज़्यादा केयरफुल रखना है अपने खाने पीने में। यात्राएं कष्टकारी हो सकती है।
असफल उद्योग हो सकता है, अर्थात कोई आपने बिजनेस नया स्टार्ट किया या कोई आइडिया आपने प्लान किया और उसके ऊपर आप आगे बढ़े, अमल किया, तो उसमें रुकावटें आ जाएगी और या फिर success नहीं मिल पाएगी। पदावनति अर्थात आप डिमोशन, अपमान हो सकता है, चिंता आपकी बढ़ सकती है, व्यग्रता आपकी बहुत ज़्यादा हो सकती है और साथ ही साथ प्रसिद्धि और मान सम्मान की हानि जैसे परिणाम आपको झेलने पड़ सकते हैं। इस और आपने बहुत ज़्यादा केयरफुल रहना है, बहुत ज़्यादा आपने ध्यान रखना है। आइए अब बात करते हैं मीन राशि की। आपकी राशि से सिक्स्थ हाउस में सूर्य का गोचर आपके लिए बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है और इस सूर्य के गोचर से दुश्मनों की गतिविधियां आपके सामने जो भी दुश्मन है उनकी गतिविधियां आप दबा पाएंगे या वो शांत हो पाएंगे। अधर में लटके हुए विवादों का समाधान होगा और आपके पक्ष में होगा। आर्थिक मामलों में सफलता मिलेगी, रोगों का निदान होगा, व्यवसाय में लाभ होगा, अधिकारियों के साथ में अच्छा तालमेल बैठ जाएगा, मानसिक शांति आपको मिलेगी, एटमॉस्फेयर बहुत ज़्यादा अच्छा चेयरफुल रहेगा एंड एटमॉस्फेयर बहुत ज़्यादा ठीक है, आप ये बोल सकते प्रसन्नता का वातावरण रहेगा घर में, स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, आमदनी अच्छी होगी, नए नए कार्य जो भी करेंगे उसमें सफलता मिलेगी और आपके जीवन साथी को अर्थात आपकी पत्नी को गर्भ धारण होना संभव है। यदि आप संतान प्लान कर रहे हैं तो आप कंसीवमेंट के लिए सोच सकते हैं। प्रसिद्धि और परोपकारी कार्य, उच्च स्तर की प्राप्ति, आपका प्रमोशन, आपको अवार्ड रिवार्ड मिल सकता है और साथ ही साथ फैसिलिटीज़ वाली चीज़ों पर आप खर्च करेंगे, अर्थात आपके घर में सुख सुविधाएं बढ़ेगी। ठीक है, यदि आपके शादी हो चुकी है तो ऐसे ही समय में आपको बच्चे का जन्म होने की भी खुशी मिल सकती है। यदि कोई कर्ज आपने लिया हुआ है तो वो कर्ज चुकाए, कर्ज चुकाने का, कर्ज अदायगी का भी यही समय है। साथ ही साथ आध्यात्मिक उन्नति जैसे परिणाम भी आपको प्राप्त होंगे। जो लोग स्पिरिचुअल फील्ड में हैं, जो लोग ठीक रोजाना मेडिटेशन करते हैं, योग करते हैं, जो पूजा उपासना साधना करते हैं, तो उन लोगों को उन साधनाओं में, उन एफर्ट में success मिलने का यह टाइम पीरियड है, यह योग है। यह आपने देखा है कि मेष राशि से लगाकर मीन राशि तक सूर्य का क्या प्रभाव होगा। आइए अब बात करते हैं सूर्य के उपायों की। जिन जिन राशि को भी सूर्य का जो प्रतिफल है मैंने नेगेटिव बताया है, उन लोगों को सूर्य के उपाय करने से आपको राहत मिलेगी और जिन लोगों को सूर्य का प्रतिफल मैंने अच्छा बनाया, अच्छा बताया है, उन लोगों के सूर्य के उपाय करने से उसका प्रतिफल और ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो सबसे पहली बात कि आपने रोजाना सूर्य को अर्घ देना आरंभ करना है, अर्थात तांबे का एक लोटा लीजिए, उसमें पानी भरिए, उसमें थोड़ा सा कुमकुम डालिए, थोड़ा सा गुड़ या चीनी डालिए। यदि कोई पुष्प लाल रंग का मिल सकता है, गुड़हल का पुष्प अगर पुष्प मिल जाए तो सबसे अच्छा, और नहीं तो गुलाब का पुष्प वो डाल सकते हैं। और यदि पुष्प नहीं मिले तो कोई बात नहीं, चिंता करने की कोई बात नहीं है। अपनी पूरी हाइट से अर्थात जहाँ तक आपके हाथ जाते हैं वहाँ तक लोटा पकड़ करके, पात्र पकड़ करके सूर्य और आपकी आंखों के बीच में से वो पानी गिरना चाहिए सूर्य का मंत्र बोलते हुए। बहुत छोटा सा सूर्य का मंत्र है, ओम घृणी सूर्याय नमः।
या फिर गायत्री मंत्र बोलते हुए भी आप सूर्य को अर्घ्य दे सकते हैं। सूर्य को अर्घ्य देने का समय होता है, सूर्य जब उदय होता है वहाँ से पहला घंटा, अर्थात यदि आपके शहर में सूर्य छः बजे उदय होता है तो सात बजे से पहले पहले आप अर्घ्य दे सकते हैं। सो पहली होरा का मतलब यही है। हर रविवार को गेहूं, गुड़ या तांबे का दान कर सकते हैं। सूर्य चालीसा का पाठ कर सकते हैं, विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ कर सकते हैं, विष्णु की पूजा उपासना कर सकते हैं। ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ये बारह अक्षर का मंत्र है जो हर राशि के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है, बहुत ज़्यादा गुणी है, बहुत ज़्यादा लाभ देने वाला है। इस मंत्र का जाप कर सकते हैं। जाप करने का संख्या निर्धारित नहीं करनी है, भगवान से कोई हिसाब किताब नहीं लेना है। जितना टाइम आपको मिले उतना जाप कर सकते हैं, क्योंकि भक्ति आपको पे करेगी, भक्ति आपको वो वो सब कुछ दे सकती है जो आप चाहते हैं। ठीक, लोग एक माला के ऊपर अड़ जाते हैं, एक माला करनी है, दो माला करनी है, आपने संख्या नहीं रखनी है। आपने सब जब तक आपका मन लगता है उसमें जाप में, तब तक आपको उनका जाप करना है, तब तक आपको पूजा पाठ करना है। सूर्य के लिए यदि कोई व्यक्तियों को सूर्य से संबंधित समस्याएं होने से पिता के साथ वैचारिक मतभेद है, हार्ट प्रॉब्लम है, गवर्नमेंट सेक्टर से परेशानियां हैं, वाइट स्पॉट की उनको प्रॉब्लम है अतः पिगमेंटेशन से प्रॉब्लम आ सकती है, उन लोगों को द्वादश आदित्य कवच को धारण करना चाहिए। ठीक, कवच का अर्थ यहाँ पर आपके लिए ही जो चीज़ बनने वाली है वो कवच होता है, जो आपका नाम, पिताजी का नाम, माताजी का नाम, गोत्र, कास्ट और एड्रेस के साथ में बनता है। जो स्त्रियां विवाहित है वो अपने ससुराल का गोत्र और अपने पति का नाम बताएंगी, बाकी सारी डिटेल सेम की सेम रहेगी। उनसे जो कवच बनेगा वो आपको धारण करना है। जो लोग पूजा पाठ में समय नहीं दे पाते हैं, बहुत ज़्यादा बिजी है, उन लोगों के लिए कवच बहुत काम का है। वो कवच पहन करके पूरा फायदा उठा सकते हैं। जो स्त्रियां घर में रहती है वो हरिवंश पुराण का पाठ करें। हर रविवार को गेहूं, गुड़, तांबे का दान देना चाहिए, ये मैंने आपको बतलाया है। आपने ये जो उपाय है, सामान्य से उपाय, वो आप करते हुए इन सूर्य से संबंधित राहत प्राप्त कर सकते हैं। यदि आपके घर में तांबे का पात्र है, उसमें पानी भर के रखिए और जहाँ तक हो सकते हो सके वही पानी यूज़ करिए। ठीक, कोई लोग यदि अफोर्ड कर सकते हैं तो तांबे का एक कड़ा बनाइए जिसमें कोई जॉइंट नहीं हो, मतलब तांबे को गर्म करेंगे तो पानी की तरह हो जाएगा, फिर उसको डाई में डालेंगे तो वो जो कड़ा बन जाएगा जिसमें जॉइंट नहीं रहेगा, वो अपने रविवार को फर्स्ट ओवर में पहन लेना है। ये सूर्य उपाय करके भी आप बहुत ज़्यादा राहत प्राप्त कर सकते हैं। आपको हमारा प्रोग्राम कैसा लगा ये आप हमको ज़रूर बताइए, और यदि आपकी कोई समस्या है तो कमेंट बॉक्स की जगह जो मैंने व्हाट्सएप नंबर आपको दिए हैं या मेल एड्रेस दिया है उसमें विस्तार से अपनी प्रॉब्लम बताइए, ताकि मैं आपको जो आप चाहते हैं, जो आप उसका कोई सॉल्यूशन चाहते हैं, जो आप विश्लेषण चाहते हैं, वो मैं आपको पिन पॉइंट बता पाऊँ।
बहुत से लोग कमेंट बॉक्स में सिर्फ एक सेंटेंस लिख देते हैं, date of birth, time of birth और प्लेस ऑफ बर्थ, आगे कुछ भी नहीं लिखते कि क्या पूछना क्या चाहते हैं या प्रॉब्लम क्या है, आपकी प्रॉब्लम कब से है, आपकी kundali क्या है। अब ऐसे में सिर्फ और सिर्फ आप, आप कमेंट बॉक्स में छोड़ देते हैं, उससे आपकी समस्या का समाधान नहीं हो सकता है। उसके लिए प्रॉपर वे में जाना चाहिए, उसके लिए प्रॉपर आप टाइम, टाइम दीजिए और हमको सही माध्यम से अपनी प्रॉब्लम बताइए। और सबसे अच्छा यही है कि आप टाइम निकालिए, आप और हम आमने सामने बैठ करके आपकी प्रॉब्लम पर विश्लेषण करें, डिस्कस करें और फिर मैं आपको उपाय बताऊं तो वो ज़्यादा सही है कि आप व्यर्थ ही पैसा खराब नहीं करें। बहुत से लोगों को प्रॉब्लम बहुत सीरियस होती है, लेकिन वो सिर्फ और सिर्फ इधर उधर समय व्यतीत करते हैं। अखबार में देखते हैं फ्री जहाँ पे कंसल्टेंसी है वहाँ पे ट्राई करेंगे, जो कुछ भी ठीक। बहुत से टीवी चैनल पर प्रोग्राम चलते हैं लाइव टेलीकास्ट वाले, वहाँ पर प्रॉब्लम अपनी डिस्कस करते हैं। मैंने खुद ने वो प्रोग्राम देखे हैं कि वो एक सेंटेंस का और बहुत ज़्यादा इमीडिएट रेस्पॉन्स करते हैं, जैसे सब कुछ उनको पहले से मालूम है। ऐसा नहीं होता है। पाँच मिनट लगते हैं जो kundali है उसको अपने दिमाग में बिठाने के लिए, फिर मैं आपको कोई चीज़ बोल सकता हूँ, फिर मैं आपको विश्लेषण कर सकता हूँ। इसलिए समय आपके पास होना ज़रूरी है और विश्लेषण करने के लिए सही पात्र का, सही व्यक्ति का, सही ज्योतिषी का चुनना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। स्वस्थ रहिए, प्रसन्न रहिए, अपना ख्याल रखिए और अपने बच्चों का ख्याल रखिए और जहाँ तक हो सके नेगेटिव एनवायरनमेंट से, नेगेटिव लोगों से, नेगेटिव गतिविधियों से दूर रहिए, क्योंकि आपसे ही आपका परिवार और परिवार से समाज और समाज से देश बनता है। आपके सिर्फ सही आचरण से हमारा देश अच्छा हो सकता है, हमारे देश का नाम हो सकता है। हम अपनी जीवन से जो भी जो कमियां हैं, जो भी गलतियां हैं, जो भी लड़ाई झगड़ा है, उनको निकाल कर फेंक सकते हैं। नमस्कार।